गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स सो आज हम एच की कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी हैं, उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं डिटेल से। अब ये देखिए एच को अच्छे से स्टार्ट करने से पहले इसकी कुछ बेसिक टर्म्स हैं, उनके बारे में हम बात कर लेते हैं। कौन कौन सी? जैसे कि एच में एक तो टैग्स होती हैं, एलिमेंट्स होते हैं और attributes होते हैं। अब इन तीनों चीज़ों के बारे में आपको क्लियरली पता होना चाहिए, उसी के अकॉर्डिंग फिर आप अपनी कोडिंग कर पाएंगे। अब ये देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें टैग्स की, टैग क्या होता है? आपको बताया गया था कि जो ये एंगल ब्रैकेट होती है, इन्हीं को हम कहते हैं टैग। क्लियर? अब ध्यान रखना आप कि जो टैग क्या होती हैं, ये आपकी जिनके बिटवीन आपके कंटेंट को डिस्प्ले किया जाता है, जिनके बीच में आप किसी भी टाइप के डाटा को राइट करते हैं, और वो जो आपके यूज होते हैं टू टाइप के साइन, जो ब्रैकेट हम यूज़ करते हैं, ये होती है आपकी टैग। क्लियर? और अगर अब हम बात करें एलिमेंट की, एलिमेंट क्या होता है? टैग्स तो हो गई ये, एलिमेंट क्या होता है? एलिमेंट होता है जिसके साथ एक तो स्टार्ट टैग हो और एक हो एंडिंग टैग, स्टार्टिंग टैग भी हो और एंडिंग टैग भी हो, और उनके साथ में बीच में कुछ डेटा भी हो, कुछ कंटेंट भी आपने लिखा हुआ हो, वो होता है आपका एलिमेंट। क्लियर? एक बार फिर देख लीजिए, टैग्स क्या होती हैं? टैग तो होती हैं ये, क्लियर, जो एंगुलर ब्रैकेट होती हैं, जैसे कि ये टाइटल टैग हो गई, ये आपकी HTML टैग, ये बॉडी टैग। क्लियर? लेकिन एलिमेंट क्या होता है? एलिमेंट होता है जिसमें एक तो आपकी ये ओपनिंग टैग हो, साथ में एक क्लोजिंग टैग हो। मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि एक स्लैश के साथ जो लिखा जाता है वो क्लोजिंग टैग कही जाती है। तो ये होगी ओपनिंग टैग, इसके साथ में क्लोजिंग टैग भी हो, और इन दोनों के बीच में, इसके और इसके यहाँ पे एक कंटेंट भी लिखा हो, कोई डेटा भी जरूरी होना है, वो होता है आपका एलिमेंट। देख लीजिए कैसे, ये देखिए यहाँ पर क्या है, जैसे कि हमने टाइटल की बात की, ये आपका टाइटल लिखा हुआ है, ये आपकी हो गई ओपनिंग टैग। गुड। यहाँ ये क्लोजिंग टैग हो गई बिकॉज ये स्लैश साइन के साथ लिखी हुई है। और ये देखिए माय फर्स्ट वेब पेज, ये हो गया बीच का कंटेंट। तो इस कंप्लीट कोडिंग को हम क्या बोलेंगे? एलिमेंट। क्लियर इट? समझ आ गया आपको? टैग तो हुई ओनली ये, ये भी आपकी टाइटल टैग ओपनिंग टैग है, ये टाइटल टैग आपकी क्लोजिंग टैग है। लेकिन जब इसके बीच में हमने कोई डाटा लिख दिया, कुछ भी कंटेंट हमने डाल दिया, तो वो हो जाएगा आपका एलिमेंट। क्लियर इट? सो ये होते हैं आपकी टैग्स एंड एलिमेंट। अब देखिए एक चीज़ आप ध्यान रखिए, यहाँ पे अगर हम बात करते हैं मान लो attribute की, attribute क्या चीज़ होती है?
जो आपकी टैग होती है ना, एक्चुअली एक चीज़ और ध्यान रखिए, एट्रीब्यूट का डिस्कस करने से पहले आपको बता देते हैं कि जो आपकी टैग्स हैं, आपको बताया कि ये आपकी ओपनिंग टैग होती है और ये होती है आपकी क्लोजिंग टैग। लेकिन ध्यान रखिए कुछ टैग्स आपकी ऐसी होती हैं जो ओनली ओपन होती हैं, क्लोज नहीं होती। वो होती हैं आपकी एम्प्टी टैग, मतलब जिसको हम कह सकते हैं बिल्कुल खाली टैग। उनके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। तो अब हम बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन की, दैट इज एट्रीब्यूट. एट्रीब्यूट क्या होता है, ध्यान देना अब एट्रीब्यूट क्या चीज़ होती है। एट्रीब्यूट जो एक इन टैग्स और इन एलिमेंट्स के साथ कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन को साथ में ऐड करता है। क्लियर? जैसे कि ये एच टी एम एल टैग है और इस H T M L tag के साथ अब खाली हम ऐसे लिखेंगे एच टी एम एल, तो ये तो हो गया आपका टैग। अगर मान लो हम इस तरह से लिखें एच टी एम एल और इसको हम यहाँ क्लोज करते हैं, इसके बीच में कोई भी कंटेंट, ये हो गया हमारा एलिमेंट। लेकिन अगर मान लो इस H T M L tag के साथ कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन भी हम डाल दें, वो होगा आपका एट्रीब्यूट। ये देखिए, जैसे कि यहाँ पे हमने क्या किया, एच टी एम एल लैंग, ये आपकी लैंग्वेज है शॉर्ट फॉर्म में, और is equal to double quotes में लिखा है ई एन मीन्स इंग्लिश। अब यहाँ ध्यान दीजिए आप, जो ये आपका क्वार्ट्स के अंदर लिखा जाता है इस टाइप से, ये है आपका बिट ऑफ इंफॉर्मेशन जो आपकी किसी एक टैग के साथ यूज किया गया है, उसी को हम बोलते हैं एट्रीब्यूट। क्लियर इट? समझ आ गया ये चीज़? एट्रीब्यूट आपके क्या होते हैं, एक एक्स्ट्रा बिट ऑफ इंफॉर्मेशन होती है जो हम अपने टैग्स के साथ यूज कर सकते हैं। और एलिमेंट जिसके साथ आपको एक स्टार्ट टैग होनी चाहिए, एक आपकी एंड टैग होनी चाहिए और उसके बीच में थोड़ा सा कंटेंट भी होना ज़रूरी है। क्लियर? तो ये होता है आपका एलिमेंट। और सिंपल जो हम एंगुलर ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं वो होती हैं हमारी टैग्स। अब हम बात कर लेते हैं कि ये जो हमारी टैग्स होती हैं ये भी टू टाइप्स की होती है। कौन-कौन सी? एक है कंटेनर, एक है आपकी नॉन कंटेनर या फिर एम्प्टी, मतलब कंटेनर टैग, एम्प्टी टैग, या फिर हम ऐसे बोल सकते हैं कंटेनर एलिमेंट और एम्प्टी एलिमेंट। ये देखिए अब क्या होते हैं ये दोनों के दोनों एलिमेंट, इनके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। मतलब कंटेनर तो वो जो फिल है, जो भरी हुई है, मतलब जिसके अंदर कुछ डेटा ऐड है, और एम्प्टी कौन सी, बिल्कुल खाली, जिसमें किसी भी टाइप के कंटेंट को यूज ही नहीं किया जाता। समझ रहे हैं आप मेरी बात को? अब ये देखिए कुछ टैग्स हैं यहाँ पे, उनके थ्रू समझते हैं।
जैसे कि ये वाली टैग्स हैं H T M L, head, title, B, centre, ये सभी ऐसी टैग होती हैं जिनको ऑन करने के बाद ऑफ करना कंपलसरी होता है। क्लियर? मतलब ये ऑफ भी होती है, मतलब एच टी एम एल अगर ऑन हुई तो एक स्लैश के साथ ये बंद भी होगी, हेड अगर ऑन हुई तो एक स्लैश के साथ ये अगेन बंद भी होगी। मतलब जिसके साथ ओपनिंग और क्लोजिंग, ऑन और ऑफ दोनों ही टैग्स यूज होती हैं, वो होती हैं हमारी कौन सी, कंटेनर टैग्स या फिर कंटेनर एलिमेंट्स। क्लियर? अब कुछ एलिमेंट ऐसे भी होते हैं, मैंने आपको पीछे भी आपको बताया था कि जो आपके सिर्फ ऑन होते हैं, क्लोज नहीं होते। क्लियर? वो भी टैग ही होती हैं आपकी, वो भी एलिमेंट्स ही होते हैं, लेकिन वो ऑन तो होते हैं लेकिन क्लोज नहीं होते, तो वो होते हैं आपके एम्प्टी एलिमेंट या फिर एम्प्टी टैग। ध्यान से देख लीजिए अगेन, जो टैग जिन जो आपकी ओपन भी होती हैं और क्लोज भी होती हैं, मतलब जो इस टाइप से ऑन हो गई और साथ में एक स्लैश के साथ क्लोज भी हुई, वो तो हो गई आपकी कंटेनर टैग। और कुछ ऐसी टैग्स होती हैं जो ऑन ही होती हैं बस, ना तो जिसके साथ कोई डेटा होता और ना ही जो क्लोज होती, तो वो होती हैं आपकी एम्प्टी टैग्स या फिर एम्प्टी एलिमेंट्स। क्लियर it? जैसे कि एग्जाम्पल दिए हुए हैं यहाँ पे कौन कौन से हैं, B R, H R, base और एक है नीचे आपकी D R, B R sorry. ये ऐसी टैग्स हैं आपकी जो आपकी ऑन तो होती हैं लेकिन क्लोज नहीं होती हैं। जैसे कि अब ये देखिए बी आर टैग है, इसका काम होता है लाइन को ब्रेक करने के लिए। मान लो यहाँ पे हमने कोई भी कंटेंट लिखा टू या थ्री लाइंस का, उसके बाद हमें यहाँ से नेक्स्ट वाली लाइन में जाना है तो हम यूज़ करेंगे बी आर टैग का। अब इसके बीच में डाटा क्यों नहीं लिखा गया, रीजन इज दिस, क्योंकि लाइन को ही तो ब्रेक करना है, हमने इसके अंदर कोई कंटेंट थोड़ी लिखेंगे, हम ओनली लाइन ब्रेक करनी है, तो इसलिए आपकी कौन सी टैग है, एम्प्टी टैग। क्लियर इट? ये देखिए एग्जाम्पल दिए हुए हैं कुछ इसके, बी आर है, base, then base font, H R, I M G, link, ये सभी टैग आपकी कौन सी है, एम्प्टी टैग होती हैं। अब यहाँ देख लीजिए आप, जैसे कि यहाँ देखिए बी आर और बेस, ये कौन सी है, स्टार्ट टैग है, मतलब ये सिर्फ ऑन होती हैं, ऑफ नहीं होती। No content inside these tag, अब ये टैग ऐसी है कि जो ऑन तो होती है, ऑफ होती है, लेकिन कंटेंट नहीं होता, फिर भी एम्प्टी हुई, क्योंकि इसमें कोई डाटा थोड़ी लिखा है आपने। जब इसमें कोई डाटा ही नहीं है, कोई कंटेंट ही नहीं है, तो ये भी तो एम्प्टी हुई, तो ये भी आपकी एम्प्टी टैग है। क्लियर? और एक जैसे कि आपकी सेल्फ क्लोजिंग टैग होती है इस टाइप की, ये देख लीजिए, जैसे कि ये बी आर है, बी आर को क्लोज करने की नीड नहीं होती, आपको सिर्फ बी आर लिखना है, लाइन को ब्रेक करना है। क्लियर? इसको इस तरह से लिखने की नीड नहीं है, तो ये अपने आप ही क्लोज हो जाएगी बी आर टैग, बिकॉज आपकी एक क्लोजिंग टैग होती है।
वैसे नॉर्मली इतना कंफ्यूज होने की नीड नहीं है स्टूडेंट्स, because normally हम यूज़ करते हैं बी आर टैग का, ज़्यादा से ज़्यादा बेस का, बेस फॉन्ट का, एच आर का, I am जी का और लिंक का। ये वाली जो टैग्स हैं ये ज़्यादा यूजफुल नहीं है। क्लियर? सो डियर स्टूडेंट्स, आज हमने टैग्स के बारे में रीड किया है, कौन-कौन सी टैग्स होती हैं, कौन-कौन से एलिमेंट्स होते हैं और attributes कौन से होते हैं और किस तरह से यूज़ किए जाते हैं। तो नेक्स्ट जो टॉपिक है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे और दोनों ही टाइप्स की टैग, कंटेनर और एम्प्टी, दोनों टैग्स के बारे में अच्छे से आप लोग रीड कर लेना। Thank you.